हाँ हाँ तो अवालिंग पॉइंट अब आईए मेल्टिंग पॉइंट कि किमेस्टरि में मेल्टिंग पॉइंट का ऊडर बहुत सारे फ्रेक्टर्स हैं तो में यह तो और गनिक में आएगा मेल्टिंग पॉइंट के लिए है वंडरवाल पॉर्स अट्राक्शन और डारेक्टी पॉर्शन उन्टू सिमेट्री जितना सिमेट्रिकल होगा मॉलेकुलर वेट पर भी डिपेंड करता है एक एक फेक्टर नहीं है इसके बहुत सारे फेक्टर्स हैं कि कुलोजली मेल्टिंग पॉइंट कब मेजर किया जाता है सॉलीड स्टेट में वालिंग पॉइंट लिक्विड स्टेट में तो आप देखिए अब हैट्राइड का जनरल है अमूनिया और से सुनें पी एस थिरी को एस से सिरी एंड को चार का आपको बॉलिंग मेल्टिंग पॉइंट का ओडर पूछे गा यह तो अब इसको इसको सिद्रेट नहीं करना आप वालिंग पॉइंट का फॉंड इंटार ले डिफेरेंट ओडर अफ मेल्टिंग पॉइंट में सबसे ज़ादा मेल्टिंग पॉइंट होगी वहोगी अमूनिया की कि उसके बाद हम फिर मॉलेकुलर वेड को देखेंगे डिडि यू अंडरेस्टाइंड एवरीवन अरे बोलिये न अगर भी आइस थिरी लिख दे तो भी आइस थिरी आ जाएगा इस थी के बाद वालिंग पॉइंट का फंडा इंटारली देखें एस त्रिया वो मोर कुलोज ली पैक बनाएगा हाइड्रोजन बॉंड की वजह से सॉलिड स्टेट में वह एक अलग फंडार बॉलिंग पॉइंट का अलग फंडार में अलग फंडार और अब को मैंने पताया था बहुत सिमेट्रिकल जितना सिमेट्रिकल होगा ततना वो ज्ञादा कुलोजली पैक डेस्ट अग और जितना ज्यादा कुलोजली पैकड होगा तैना आपकाज होगा मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होगा डिढ अन्र स्टेंडργों का इस जो न बताये इतना यहां तक लिख लिएा सारे लोग तो यह सब और आपको एकदम सतर होके याद रखना है यह पूरी बातियों हुई हाइड राइड में पूरा ए से लेकर जी वाँ एबी सीडी एफ जी सेवन पार्ट इसमें बताएगा है बेसिक करेक्टर बॉंड लेंथ बॉंड एनरजी रिडूसिंग करेक्टर थर्मल पार्ट है बॉंड एंगिल एंड शेप तो देखें केमेस्ट्री में हमेशा याद रखिए जब भी कंप्रेजन हो बॉंड एंगिल का तो सबसे पहले हम क्या करेंगे तो इस्टेव फरस्ट हम बॉंड पियर लोन पियर निकालेंगे यह जितना जादा होगा बॉंड एंगिल कम होगा अगर बॉंड पियर लोन पियर सेम हो तो हमें स्टेव सिकन पर जाएंगे समझा तो हम लोन पियर को देखेंगे लोन पियर जादा बॉंड एंगिल कम रिपल्शन की वज़ए से और अगर loan pair भी है लेकिन number में same है if loan pair is same then हम electronegativity को देखेंगे इसको देखेंगे electronegativity अब electronegativity में दो फंडा यह सब आपको 11 में परशुके हैं आप यहां पर भी है में दो फंडा bond angle यह मैं यहां लिग देता हूं दो फंडा bond angle directly portioned to electronegativity of central atom and bond angle inversely portioned to electronegativity of surrounding atom और सब बाते हैं जो मुझे से detail में परशुके हैं वो हमने बता दिया लेकिन कम से कम school level में question करने के लिए यह priority आपको मालुम होनी चाहिए इससे आपका लगभा question solve होगा सबसे पहले हम bond pair loan pair step second में loan pair और loan pair अगर से में तो electronegativity electronegativity में दो बाते हैं इससे पुरा question solve होगा बाकिस आप इसमें और सारे चीज़ देखते हैं वह आप सबको बता चुके हैं अरे बता चुके हैं न मेगना मेरे सबको बता चुके हैं याज अब यहां यह आमोनिया है कि यह स्थिरी है कि एस स्थिरी है एस भी स्थिरी है बी आई स्थिरी है आपको order of bond एंगिल पूछेगा अच्छा जो मुझसे डीटेल में पर चुके हैं इन तमाम सारे जो लोग पर चुके हैं तो अब देखो बॉन अंगिल के लिए हम कैखे सबसे पहले बॉन पियर अगर निकानना हुड तो देखो मेरा cœur surrounding atom जतने surrounding होते हैं उतने bonds pair होते हैं alone पियर निकानने का असान तरीका है जो कैसे करोगे nitrogen के वालेंशन में कितने electronic हैं जल्दी बतारो पांच पांच गुरूप फिफ्टीन है ना गुरूप फिफ्टीन के वालेंशल में पांच किसी का भी अट्विक नंबर मालूम रहे न रहे गुरूप याद है तो आपको सब मालूम हो जाएगा डिल्यू अंडरेस्टैंड सब के वालेंशल में पांच अज सब को जोर दो पांच, तीन, आठ एक मिलाद सुनो बॉन पिर हमेशा याद रखो नमबर ओफ सराउंडिंग एटम एक तरीका ये और एक आसान तरीका भी समझा देता हूँ जिसको नहीं आ रहा है टोटल एलक्टॉन पिर निकानने का तरीका याद रख लेना हाफ कर दो वालेंश एलक्टॉन आफ सेंट्रल एटम कर दो अपला सराउंडिंग एटम एकसेप्ट ऑक्सीजन अक्सीजन रहे तो मत लेना अगर उसे दन रहे तो आपको नहीं लेना है और टोटल एलक्टॉन पिर में से बाउन पिर को घटा दोगे तो लोन पिर आ जाएगा लेकिन यह लोन पिर किस पर आएगा सेंट्रल एटम पर अब देखो सारे लोग नाट्रोजन के वालेंश में पांच पांस तिन आठ आठ सराउंडिंग पांच तीन आठ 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 का आधा फोर फोर में से तीन घटा दो वन डिडियो अंडरेस्टाइंड जी सर अरे यार कुई नहीं बोलना है तो यह गलत बात है ना जी सर अरे ट्वल्थ के स्टुडेंट सब बताए यार जो ट्वल्थ में है अरा है सर फेर से जैखो ऑर्सेनिक में पांच नहीं समझ मैं रहा ना पांच दफा सम्झाऊंगा और देखो ऐसे ही करना बॉन पिर तो निकान ने आगया आर्सेनिक के वाले इंशेड में 5 5 3 8 8 आधा 4 4 आगया टोटल इलेक्ट्रों पेर 4 में से 3 घटा दो 1 फिर से अंटिमनी 5 5 3 8 8 का आधा 4 4-3 अभी भी नहीं आया बोलना यार अभी भी नहीं भोलना यार गलत बात है ना कोई बोली नहीं रहा यार इतना मैं समझा रहा हूं रिपीट करके अच्छा फिर सदेगो फिर मत आएगा तुम्हें बैसमत के वालेंशन में पांच तीन सरांडिंग आठ आठ का था 4-3-1 बो फोर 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 सब्सक्राइब करेगी एलक्टो निगेटिविटी पर किस पर डिपेंड करेगी अब मैं रीजन भी दूंगा यह तो मुझे समझाने में टाइम लगा मैं इसलिए कह रहा हूं गुरूप 15 में सारी बाते हैं गुरूप 16 में यह सब लिखाया नहीं जाएगा सब बताओ सबको समझ में आया वहालों को भी समझ में और मर्यम एक बहुत ही तेज स्टूडेंट है उनको समझ में आया हां या ना मर्यम नाम के स्टूडेंट को समझ में आया जल्दी बताएं ओके साइंटेस्ट तो सबसे पहले बॉंड एंगिल के लिए बॉंड पर कसम निकाली है बॉंड पर कसम से में तो लोंपर कुछ देखें लोंड पर भी सेम है तो लेक्टो नेगेटिविटी अलेक्टो क्या मैं आगे बर सकता हूं यह अब मैं कोई कहें अब देखो यहां ऐसा क्यों होता है तो एनेस थिरी सब डिदम डिटेल में समझो एनेस थिरी है पिरामिडल शेफ होता है अब यह पिएस थिरी है खुश सोचो नाइट्रोजन की अलेक्टो नेगेटिविटी जादा तो यह बॉन पियर को अपनी तरफ खीचेगा यह बॉन पियर बॉन पियर में मोर रिपल्शन होगा तो यह दोनों एक्स्पैंड कर जाएगा कि नहीं जल्दी बताओ जाएगर जादा जड़न पियर मॉर बॉन पियर बॉन पियर डे रिपल्शन याद रख लो बॉन पियर बॉन पियर पिर इपल्शन जादा बॉन्द गिल जादा एत फास्प्रोlin डोरा सा दूर होगा दूर से यहां जितना ऍेर्टभु तर बां पियर उसके नजदी के United तो रिपल्शन जादा होगा तो रिपल्शन जादा होगा तो रिपल्शन जादा होगा तो बॉंड एंगिल जादा होगा यह दोनों लाइन एक्सपैंड कर जाएगा अब समझ में आया यह वाला सलाइड लिख लिए थे पहले बताओ कहा गया एक मिनट यह सलाइड लिख लि लोग एक दफाद दो आपने सब्सक्राइब करें चरप्स नाम के स्टुडेंट मुझे आप वाच्व करें और सलाम करें नाइम्ट नहीं पहरा जनदी सब्सक्राइब अभी जस्ट अरे सुन रही है लिख लिख लिया सारे लोग ये सर अच्छा आगे बरते हैं अब देखे जिसको ये जिसको ये लिखना है तो यहां पर बॉंड प्यर कर दो यह भी बहुत सारे तरीकें हैं तुमको जो आसान लगे तुमको पहले से आता तो वही करो लिख लिया यह सर यह लिख लें एक्स्प्लानेशन जितना लेक्ट्रो नीगेटिविटी ज्ञादा होगा नाइट रोजन के लिट्रो नीगेटि ज्यादा तो वो बॉन्ड पेर को अपनी तरह या रीज नाम के इस्ट्रूं को कुछारा यह बहुत जीज को कुछ आड़ा समझ में यह बोलती क्यों नहीं है सब लोग चुपी क्यों बैक्ट हुई है भाई लिख लिए सारे लोग बताएं जी से तो यह पूरी बाते हुई हाइड्राइट के बारे में सब पर एक एक नंबर का रिजनिंग टाइप कुछ भी पूछा जा सकता है यह से लेकर एक तक लेकिन इसमें करा देता हूं तुमसे पूछेगा यह बता दोगे तो मैं समझूंगा तुम लोग बहुत अजीम शक्सियत हो देखो पीएश तीरी है अब जो मुझसे सुबावाले बैस के स्ट्वन पर च जोर से बोलिए दुबारा बोलिए ना इस पूर प्लेश फॉस्पोर प्लेश पॉस्पोर माइश वेरी गुड वेरी गुड वेरी इस लिए कि यह डारेक्ट हो गया कुछ निकानने की दरहत नहीं है जो शॉट ट्रिक्स पर रहे हैं लेकिन आपको जब भी स्कूल के लोन पेयर पांस तीन आठ मैं फिर से बोलना हूं पांस तीन आठ आठ का दा फॉर फोर माइनिस त्री बन अब सुनो यह मजा आने वाला देखो फास्पोरस के वाले इंशेल में पांच पॉसेटिव चार्ज रहे तो घटा दो चार अरे यार बोलो ना सब को समझ में आया कि बोलन पेयर का संसें तो लोन पेयर को देखों यहां लोन पेयर ज्यादा तो ओडर और अगने अरे यार बताओ ना हाया न है लो एकश्पर कर रेकी कि बॉंड एंगिल को कम कर देता है डिड यू अंडरेस्टाइंड जल्दी बताएं हेलो एवरीवान डिड यू अंडरेस्टाइंड यस सर चलिए आगे बरहें आगे बरहें जल्दी बताएं अब हम आपको जो नेक्स पार्ट नेक्स पॉपर्टी लिखा रहें कि सारे लोग ध्यान दो ओक्सी एसीड और फास्फोरस क्या परना जल्दी बताओ सारे लोग और अच्छे से सामझो यह बहुत अच्छा टॉपिक है दोनों एक्जाम के लिए इसमें शाट ट्रिक्स अब बहुत हैं सारे लोग ध्यान दें मेरी आदत है तुमसे कोई पूछे ऑक्सी एसील की पहचान नॉन मैटल पलस ऑक्सीजन पलस हाइड्रोजन इस इस कॉल ऑक्सी एसील देखे ऑक्सी एसील की नेमिंग आपको अच्छे से आनी चाहिए अब देखिए उससे पहले की नेमिंग आए पहले हम आपको रूल फॉर ड्रॉइंग दा इस्ट्रक्चर जल्दी जल्दी आपको याद रखना है रूल फॉर ड्रॉइंग दा इस्ट्रक्चर मैं आपको बता चुका हूँ सारे लोग सुनना अच्छे से दो तीन बात हैं के और यह रूल है फॉर सिंगल सेंट्रल एटम के लिए जो पर चुके हैं वो रिवाइस करें और लिखना शुरू करें फास्ट हाइड्रोजन और फॉलरीन कन नेवर भी सेंट्रल एटम पहला पॉइंट किसी को इतराज है इस पॉइंट में जल्दी बोलो अब दुसरा कॉइंट पर होगा थैन इप उक्सिजन present at corner अगर oxygen corner पर होगा then it forms double bond अगर oxygen किनारे हो तो double bond बनाएगा revision हो रहा है रहे बताओ ना revision हो रहा है ना हाँ, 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 डाउट भी के लियर होना चाहिए, इफ ऑक्सीजन, जैसे किनारी का मतलब ऑक्सीजन है, अकेला है, देख लो, तु जड़ से तुम समझ जाओ कि डबल बॉंड होगा, तुमारा ताइम बच जाएगा, बोलो हाँ या ना, टाइम बचेगाना, बाभू, हाँ या ना, जल्दी बताओ यार, जल्दी बताओ, यार, पहले बताओ, तु बताओ, अरे मर्यम आप लिख पा रही है कि नहीं, जल्दी बताओ, ये, सब लोग लिख लिया है, तु बताओ, ये, मेरे साथ साथ लिखते रहे, जहां मैं कहूं, थुड़ा सा रूख जाईए, तु रूख जाईएगा, लेकिन इन सब में लिखते रहे हैं, मैं एक साथ समझा दूँगा, ये, सबसे आपको इन और्गनिक बहुत मजबूत हो जाईए, कोई टेंशन नहीं, ये, स्ट्रक्चर ड्रॉ करने का कोई टेंशन नहीं, देन, इट फॉर्म्स, अरे आंगा, तू सिंगल बॉन, अब यहां पर डबल बॉन ना बना कि जैसे, देखो, ओक्सीजन बीच में आ गया, इधर भी है, इधर भी है, तो ये ओक्सीजन बीच में आ गया ना, तो दो सिंगल बन बना देगा, इधर ये मतलब हुआ, ये मतलब हुआ, ये मतलब हुआ, तीशरी बात, अब सुनो, इधर नेगेटिव चार्ज, प्रेजेंट अन्दा मोलेकूल, गौर से सुनो, ध्यान देना अच्छे से, मैं रुक के इसको परहा रहा हूँ, इधर नेगेटिव चार्ज, प्रेजेंट अन्दा मोलेकूल, एंड ऑक्सीजन इस प्रेजेंट, नेगेटिव चार्ज भी है और ऑक्सीजन भी है, देन इट कंसीडर्ड, मन में रिपीट किये कि नहीं जन्दी बोलो, नेगेटिव चार्ज भी है और ऑक्सीजन भी है, बोलो सारे लोग मिलके बोलो, नेगेटिव चार्ज भी है और और मोलेकूल में ऑक्सीजन भी है, हाँ, तो देखो, देन नेगेटिव चार्ज, इस कंसीडर्ड ऊं उख्सीजन एंट इस कंसीडर्ड ऊण अर्श बोलो गोड़ो एक रूम्टी तो यह तक जल्दी बता आगर नेगेटीव चार्ज है ऑक सीजन भियें तो नेगेटिव चार्ज कहां दोगे जल्दी बोलो अक सीजन एक हां ठीक है कि अधर वाइस नेगेटिव एन पॉजेटिव चार्ज ऑलवेश कंसीडर्ड विक validे कि अगे और ओक्सेजन नहीं है तो नेगेटिफ पॉजिटीव जाल हो समझा की नहीं नहीं लेकिन अगर सी यज नहीं है तो पो सुनता होगा जल्द संत्र Scripture अब आफ पॉसेटिव ऑलवेस कंसीडर वंसेंट्रल अब डिए अज बो ये ना इंद सब को समझ में आ जल्दी बोलो यार कि नेगेटिव में ही दो केश है सुनो नेगेटिव में ही दो केश है नीगेटिव है पॉजेटिव चार्ज या मैं इसको हटा ही देता हूं वरना कन्फ्यूजन ही रहेगा यह निगेटिव ही वाला पॉजेटिव को अलग से पॉइंट लिखवा देता हूं कि मेरी इंग्लिश कमजोर है अदर्वाइज नेगेटिव चार्ज यह रूल आप कम से कम याद रखिएगा सुनिये अच्छे से अभी बहुत सारे पॉइंट्स है ज्यान दिजिए यह पांट हो गया आपका और बोलिये ना सारे लोग मिलके यह किलियर हो गया जी एस ठीक है अब आओ इस ओक्सी एसीड का स्टक्चर कैसे ड्रो करोगे उसका रूल सीख लो वरना डाउट रहेगा ओक्सी एसीड और से सुनना इन ओल ओक्सी एसीड पहला पॉइंट अभी तुम्हें समझाने में टाइम लग रहा है समझ जाओगे सब धाएं धाएं हो जाएंगे प्रैक्टिस से इन ओल ओक्सी एसीड नंबर आफ हाइड्रोजन तुकि एसीड है तो हाइड्रोजन हो गई अग्सेप्ट फास्फोरस को छोड़ कर एक्सेप्ट ऑक्सी एसीड फास्फोरस इस इस वेरी वेरी और इसलिए मैं पुछेगा तुम्हारे सलेवस में मैं एक बात कर रहा हूँ फेवरेट कोश्चन है यह दोसों मारतब पूच्यू का और फास्फोरस इन अल उक्सी एसीड नंबर अफ थाइड्रोजन किसके बराबर होगा जल्दी बोलो नंबर अपोईच एक्सेप्ट किसको छोड़कर ऑग्सी एस तो सर्फास्फोरस का ऑक्सी एसे ड्रो करेंगे फौस्फोर्स और ऑक्सी एस पहले ही बात पीडवल बोन्द हो दोगे बाकी बांद को लगा दोगे बक्चा को सुना यह तरीका है तुकरत के फॉस्टीफ को करने का अब इसमें और सब्छीन यमिदेन का नहीं सकता है बाकी फॉस्बमान कि तुमको डारे कोई पूछे सुनो, S2SO3, कोई पूछेगा कितने OH, तो 2 हाइड्रोजन, 2 OH, कोई पूछेगा, S3PO2, कितने हाइड्रोजन, 3, कितने OH, कई ये 3 होगा, 9, हो भी सकता नहीं, इस्ट्रक्टर्टरोग करेंगे, ये फर्क है, और यार कुछ तो बोल दो, कुछ तो HNO3, एक हाइड्रोजन, एक OH, S2SO4, 2 हाइड्रोजन, 2 OH, S2SO3, 2 हाइड्रोजन, 2 OH, लेकिन फास्पोरस का उक्सी एसिड में, तुम मैं, इसी NCRT में पूछा है, तीनों में, तीनों में तीन, तीन हाइड्रोजन, लेकिन 3 OH सम में नहीं है, इसलिए सब ट्रिक्स अब याद रखोगे ना, तो रटने की जरुवत नहीं परेगी, इन whole chemistry की बात हो रही है, all oxy acid में number of hydrogen, exactly number of OH के बराबर होता है, लेकिन फास्पोरस के oxy acid draw करने का तरीखा, P double bond O, 1 OH draw कर दो, बाकी बचे खुचे को लगा देना, इसलिए सब्सक्राइड, अब आओ, तीसरा point, अब तीस सब चरपागल हो जाओगे, बस मैं rule सब सिखा देता हूँ ना, धाएं धाएं होने लगेगा, सुने सारे लोग, बोलना, बोलना, Yes sir, Yes, अब सुनो अच्छे से कान खोल किये, लिख लिए सारे लोग, जल्दी बताओ, अब आओ, तुम्हारे स्लेबस में बहुत सारा questions है, N2O5, अब आओ, बहुत आसान rule मैं तुम्हें बता रहा हूँ, Rule for structure, ब्रैकेट में containing, 2 Central Atum, कितने Central Atum जल्दी बताओ, 2 Central Atum, 2, 2, इस में पाले, तीन रूल याद रखना,., तीन रूल, बस, 3 रूल, रूल 1st, कितने रूल याद रखना, जल्दी बोल दे, तेन रूल, लिखना शुरू करो, if molecule contain two central atom an oxygen present in odd number then linkage पूरी केमेस्ट्री में दो को छोगे में एक्सिप्ट ऑक्सी एसीड ऑफ कि सलफर एंड एंट्टू ओथिरी बस वरना हमेशा दो सेंट्रल एटम है यहां पर क्या है तो सेंट्रल एटम है इफ मॉलेकूल कंटेंज तू सेंट्रल एटम और अक्सिन प्रेजंट इन अर्ड नंबर देंगेज इस गेवन बाई एओ एक्सेप्ट ऑक्सिएसीड ऑफ दा सलफर और एंट्टू ओथिरी के लिए रोग्या रूल फॉर जल्दी बताओ दो सेंट्रल एटम जैसे मैं मिसाल अब दो से टाहु सुनो अच्छे से लिख लिख लिया सारे लोग जल्दी बताओ ये अरे बोलिये न असब लोग ने लिख लिया ये जल्दी लिखें इस गाले कुल कंटें तू सेंट्रल एंट अन ऑल्द अन्बर दें लिंकेज इस गिए अश्ट अप्सिएड अश्य oh ये सैर अब सुनों अच्छे से मैं यसे तुम्हें देगा सी यल तृस घ्लाग जैसे तुम्हें देगा सी टो्शेवन बताओ कितने इसी अप्ड़नल दो पहले Min apply लो कि याषण किनारे डबल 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 कोई रटनी की जरौद पर भी ब्रदो जार लाइज है आप देखो अच्छे से फर किनर टीन चार अव्चेजन इधर दो दो किनारे डबल नहीं तो नाइट्रोजन पांच बॉन नहीं बनाता है नाइट्रोजन सिंगल डबल और यह कोडिनेट बॉन बना जाएगा अरे बोलो बोलो सारे लोग मिलके बोलो आया समझ में इक और नंबर 1 बनाता है नंगल और बनायगा तो सिंगल बॉन्ड ही बनाएगा सुना सारे लोग oxygen ही double bond बनाएगा oxygen पर negative आ जाएगा तो single bond बनाएगा सुना सारे लोग अरे यार कोई नहीं बोलो गलत बात है ना बोलो ना बोलो ना बोलो ना अरे सब को समझ में आ रहा 12th वाले every student को अरे बोलो इसलिए याद रखो दो सेंट्रल ले टाम है oxygen नंबर में किसको छोड़कर और सिर्फ इन टू थी को छोड़कर तो उसका कैसे करेंगे वह भी बताएंगे तीन रूल याद रखो दो सेंट्रल ले टाम तुम्हारा बच लिया किसको छोड़कर आपके पास option मौझूद है तीसरा अब रूल सिकंड रूल सिकंड रूल सिकंड रूल सिकंड रूल सिकंड रूल सिकंड लिखना शुरू करो इफ मौले कूल रूल सिकंड रूल सम्हओ करता। रूल सिकंड रूल सिकंड रू yumौण रूल सिकंड रिजाह पम सी, सबीड़कर इजाह रूल सिकंड रूल मौझू भाइल न थे तो स्क्तार इसे लिखे शरूल न savingında यह सिंगल बॉंड ए या इन सम केसे जहां उक्सीजन जादा हो जाए तो वहां बीच में रख दोगे मैं बता दूंगा कैसे समझोगे ए सिंगल बॉंड ए या ए ओ ए डिल्यू अंडरेस्टेंड जल्दी बता दो सारे लोग जब उक्सिजन इवेन नंबर में रहे तो ए बता कितने सेंट्रलेंटर में जल्दी बताओ तो तो या पहले विक्रो इसको देखो एंट तुओ अफ़ोर बताओ डो तो मेंद यह ज़ए पता है यह जाए यह जाए वлять यह जाए बांड रहे दाभल और सिंगल चुक्रम नहीं बना सकता तिसीजिटा हो गया कि नहीं आपके पास H4P206 है अब यह oxy acid आ गया तो कितने central atom दो तो तो पी single bond P oxy acid of the phosphorus है तो सतर क्राएंगे पहले A double bond O 1 O H draw कर दिया एक double bond O 1 O H draw कर दिया बाखी बच्चे हुए को लगा दिया हेलो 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 एवरीवन इंडरेस्टाइड जल्दी बोलो अरे महसीन महसीन मुट करो यार तुम बहुत बोलते हो इंडरेस्टाइड सबको समझ में आया जल्दी बताएं यह सब अच्छा अब देखो H4P208 है मालो दो सेंट्रल एटम है अच्छे है अच्छे नमबर है अब देखो सतर करेना फासबुरस है हो सकता पी सिंगल बॉंड पी रहे है तो ठीच है पी सिंगल बॉंड पी कर देते हैं तुम जब प्रैक्टिस हो जाएगे ने ने तुमें खुद पता चल जाए CO-H फास्फुरस में डबल पॉंड एकोईच बाकी बचे को लगा दिया तो खुश्चों अभी भी ऑक्सीजन बचा हुआ है कि में जल्दी ऑक्सीजन बहुत जादा है कि में जल्दी बताओ समझ जाना किये वाला होगा समझ में आ गया कि नहीं अरे बोलिए ना यार कुछ तो बोल तो यह सब को समझ में आ गया यह सब रूल थी है ऑक्सी ओक्सीडेशन स्टेट रूब यह सब यह मस समझ ना ट्वल्थ में नहीं है अरे तो आप्चे रट लेते हैं यह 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 नेकिन इसे इसे का होगा तुम्हें बहुत सारी ऑक्सीडेशन स्टेट रूल इत इस एपलेकेबल वही जो मैंने पहला में लिखाया था अपली के बल किसके लिए जल्दी बताओ फॉर बोलो फॉर ऑक्सी एसीड ऑफ बोलो ना यास इसमें दो पॉइंट अगर ऑक्सीडेशन इस्टेट मैक्जीमम है तो यह होगा चाहे एवन रहे या और रहे सुन लो सारे लोग ऑक्सी एसीड अब दा सल पर दो से सेंट्रल एटम है एक सेंट्रल एटम में तो होगा नहीं दो सेंट्रल एटम है और ऑक्सी एसीड अफ दा सलफर है तो ऑक्सीडेशन इसलिए यह बता रहा हूं अगर मैं यह नहीं बताओंगा ना तो कुछ सही होगा कुछ गलत हो जाएगा इसलिए ऑक्सीडेशन आप सीड़ अप्ड़ को छोड़ कर तो अप्ड़ इस टेट अप्ड़ कितना होता है आप देखो ऑक्सीडेशन एस्टेट अगर ग्रेटर दान मैंग्सीमाम है तो अगर ऑक्सीडेशन एस्टेट लेस्ट दैन मैंग्सीमाम है तो एसिंगल बॉंड हो चाहे इवन नंबर हो या और नंबर हो डिडियू अंडरेस्टेंड जल्दी बोल दो कि इस और यार गलत बात है ना बोल दो ना बोल दो ना चलिए अब मैं आपको पूरा यह रूल स्ट्रक्चर का मैंने तरीका सिखा दिया किसी को कोई डाउट है इसमें जल्दी बोलो एक और रूल है जो अभी मैंने बता हूँगा तुकि तीन चीज़ लगातार पढ़ाती हो तो दिमाग फट जाएगा थोरा सा आराम करने के बाद बुसरा चीज़ बता हूँगा यह तीन आपको याद रखना है दो सेंट्रल इटम का और सिंगल सेंट्रल इटम का और आगे परें जल्दी बता दो है हम लोग में टॉपिक क्या पर रहा है थे और सिए सिर्ट आप गुरूप फिप्टीन कि सबसे पहले हम इसमें टॉपिक डालें और सिए सिड़ा फास्फोरस ठीक उसमें पहला कि सुनो अच्छे से कि मेटा कि फॉस्फोरी के सिड़ अब इन और गनिक यह सब आप किसले बस में है कि मेटा फॉस्फोरी के सिड़ कि जब भी किसी मेटा वर्ट को याद रखना है मेटा कैसे बनता है इन और गनिक में तो सबसे पहले कि पैरेंट एसिड का फर्मूला याद होना चाहिए तो यह तो तुम सब को मालुम है फॉस्फोरी के सिड़ का फर्मूला होता है स्थिरी पीओ फोर डिडि यू अंडरेस्टाइंड और यह दो चीज़ पहले याद रख लो फॉस्फोरस एसिड का फर्मूला होता है स्थिरी पीओ थिरी यह पैरेंट एसिड अब मेटा मेटा वर कहां आता है देखो मेटा इस अप्टेंड बाई रिमूवल आफ वन वाटर मॉलेकूल वन वाटर मॉलेकूल फोराम पैरेंट एसिड डारेक्ट याद रहे तो ठीक ना याद रहे तो पैरेंट एसिड में से वाटर हटा दो तो फोस्फोरीक एसिड का फर्मूला एस थी पीओ फोर उसमें से एक वाटर हटा दो तो एच पीओ धिरी बना कि ने जल्दी बता हां या ना अरे बोलो तो बस मेटा फॉस्फोरीक एसिड के डारेक्ट याद रहे अच्छी बात ना याद रहे तो याद रखो एश्पी यो थी तो SO3 बनेगा मेटा डास नॉट एग्जिस्ट मेटा के लिए जरूरी है कि वाटर मॉलेकुल रिमूब तो हो लेकिन हाइड्रोजन प्रेजेंट हो इस फॉर्म को कहते हैं अगर वाटर आपने हटाया और SO3 बना इसको कहते हैं अन हाइड्रस फॉर्म प्योर्ली फिरी फॉ आइसा है कि हां हाइड्रोजन है तो फॉर्दर वाटर इसमें से रिमूब हो सकता है यह अन हाइड्रस फॉर्म नहीं है चुकि हाइड्रोजन है वाटर निकल सकता है तो मेटा उसी में पॉसेबल होगा दोबारा सुनो मेटा उसी में पॉसेबल होगा जिसमें वाटर निका चलिए आगे लिखिए सारे लोग लिखिए जल्दी से तो मेटा बनाने का तरीका यह है पैरेंट एसिड उसमें से वाटर हटा दो डिद्यू अंडरेस्टाइंड कि येस लिख लिए थे सारे लोग जल्दी बताओ अरे बोलो लिख लिए थे लो सर्ड इसका स्ट्रक्चर कहेंगा तो बताओ फॉस्फरोस का ऑक्सी एसिड है तो पी डाबल बॉंड ओ एक वेश ड्रॉव कर दोगे पहले अब एक ऑक्सीजन बच गया तो ऑक्सीजन किनारे डबल बॉंड देखो फॉस्फरोस पांच बॉंड बना रहा है कि ने जल्दी बोलो हाया ना इस सब्सक्राइब इसमें एक नॉलेज और देनी है वो मैं अभी नहीं दूंगा वो मैं लास्ट में रिमार्स में दू सब्सक्राइब निखले सारे लोग जल्दी बताएं कि यह सब्सक्राइब दूसरा वर्ड कि और थो कि फॉस्फोरी के सिरे अब देखो और थो वर्ड कहां आता है इसके लिए निस स्पाइब और थो सबसे पहली बात और थो कि लिए कितने हाइड्रोजन होना ज़रूरी है जल्दी बोलो कम से कम से कंटी कि लिए सबसे पहली बात और और थो बड़ कब आता है और थो एसीड और्थो एसीड एग्जाटली पैरेंट एसीड को ही कहते हैं बस पैरेंट एसीड का फर्मूला बोलो सारे लोग के अच्ट्री प्यूफ इसी को इसी को और्थो फॉस्फोरीक एसीड भी कहते हैं जल्दी बोलो जल्दी बोलो इसका यह मतलब नहीं कि ऑर्थो सल्फिरी के सिर्ट उसमें हाइड्रोजन दो है तो इसलिए हाइड्रोजन पॉसेबर नहीं है पहला कंडिशन लिख दिया गया एने इस दिग्रेटर अगर है तो और्थो एसी परेंटेसिट के बराबर होगा डि सिर्थ वसपोरस को सिस्ट जब रोकरोगे कितने हाइड्रोजन दि बता हुए तीन तो तुमको जब पूछा सुनों अच्छे से मैं दमधीरे से बोलना हो यह अजतना है अब जितना स्टुक्चर करू लेना अब रिवाइस करो आउक्सी एसीड में जतना हैड्रोजन होता ह है उतना OHP होता है कि फॉस्पोरस के ऑक्सी एसिड को छोर कर इस फॉस्पोरस के ऑक्सीड में क्या ट्रिक्स बताए गया पहले पी डबल पॉंड ओ एक ओएच ड्रॉ कर लेंगे डिडियो अंडरेस्टाइंड बाकी बचे खुचे को लगा देंगे तो अब बताओ एक हाइड दो आउक्सीजन घटम दो हाइड्रोजन बचा तो दो ओएच दो ओएच डिडियो अंडरेस्टाइंड तो तुम को कि सर तीन हाइड़ों तीन इसमें तो है आगे में धोका हो जाएगा लेकिन ड्रॉ करने का तरीका यह आप सुनो अच्छे से तुमसे एक्जामनर क्या मतलब ट्राइप्रोटिक तीन एच पलस देगा कोई पूछे और से सुनो क्यों तो कहना विकॉज इट कंटेंस थिरी पी ओएच बॉंड तीन पी ओएच बॉंड है जितना ओएच उतना एच पलस होता है मैं यहां पर कहीं पर लिख देता हूं ऑक्सी एचिड में नंबर ओफ ओएच नंबर ओफ एच नंबर ओफ एच पर बराबर तो तीन वेच आपको य और्थो फॉस्फोरीक एचिड इस ट्राइबेसिक या ट्राइप्रोटिक आप स्ट्रॉक्चर बनाएं अलिके बिकॉज इट कंटेंस थी पी वेच बॉंड और रिलीजेश थी एच पलस मैं लिख देता हूं के भी सबको समझ में आया एवरिवन और रिलीजेश थी एच पलस तीन एच पलस देगा किसी को कोई डाउट है जल्दी बताएए एक एक स्टुडेंट इसी तरह स्ट्रॉक्चर ड्रॉ करने का तरीका सीखिए और्थो फॉस्फोरी केसिड और्थो के लिए और्थो के लिए क्या कंसिप्ट है पहला हाइड्रो अगर ग्रेटर दन इक्वाल टू थी है तो और्थो इसी डिजेकन टू पैरेंट इसीड होता है पारड़े पढ़िएगा तभी इन और्गनिक मजबूत होगा एक स्ट्रॉन को छोड़कर उसका नाम साधियान सारी है उस बेचारी को इन और्गनिक नहीं आया था मुझे व लगान से सजर्टर युझेनों सार्ट अब आईए और्थो कैसे बना यह भी सीख लिया फिर वही बात कोई तुम्हें कह ओर्थो फरोसफुरस असे पहले बताओ का सोरोस्रेसिक्रिय 맞ाओ दीदी बताह concurум क्या है इसमें और्थो पॉसिबल होगा जल्दी बादो इसमें और्थो और्थो के लिए का कंडिशन है जल्दी बोलो ना यार तो जब तीन जब और्थो जब जब तीन हाइड्रोजन इसका मनलग और्थो फॉस्फोरो सिस्ट का भी फर्मूला क्या होगा सबको समझ में आया हाया जल्दी बताओ अब इसका स्टक्चर फॉस्फ फिर समय रिपीट कर रहा हूं तमाम ऑक्सी एसिड में जतना हाइड्रोजन उतना ओह लेकिन जब फॉस्फोरोस का ओक्सी एसिड रहे तो सतर कराना पी डबल बॉंड हो ओह पहले ड्रॉव कर देंगे कुछे बॉंड को लगाएंगे तो देखो दो अक्सीजन एक अक्सीजन बचा ओएच अब बताओ क्या रूल सही हुआ तीन एच है तो क्या तीन ओएच है इसमें जल्दी बोलो गवाही दो अरे बोलो ना हाँ नो से इसलिए बताओ यह क्या हो जाएगा डाइबेसिक दिख अचने में लग रहा है तीन हाइड्रोजन थीरी एच पलस देना चाहिए नो नो कोई कह क्यों कहिए बिकॉज इट कंटेंस टू ओएच याद रखना ओक्सी एसिड में नंबर ओफ एच पलस ओएच के बराबर होता है जितना ओएच उतना एच पलस तो फास्फ़रस के ओक्सी एसिड में स्टूडेंट को धोका हो जाता है हाँ S2SO4 है डारेक बताओ दो एच दो ओएच दो एच दो एच पलस कोई पूछे S2SO4 दो एच पलस देता है 99.9% स्टूड कहते हैं बिकॉज इट कंटें 2 हाइच गलत कहिए इच कंटें 2 ओएच ऑक्सी एच पलस हाइड्रोजन नहीं ओएच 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 और यार बोलो ना गवाही दो ना आरा समझ में पुछे S2SO4 रिलीजस 2 ह पलस चार ओप्शन दे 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 दू टू हाइड्रोजन दू तू ओएच पलस यहां पर तो चल गया तीन हाइड्रोजन तीन ओएच हो गया लेकिन यहां तो दो का हो गया इसलिए chemistry में overall result के लिए आपको जो मैंने tricks दिया उस पर याद रखिए तो रटने की जुरूद नहीं अभी तो मैंने आज सिखाया है तो आपको थोड़ा साथ टफ लग रहा होगा लेकिन आप पर लेंगे diprotic कोई कहें why because because it contains to pOH जब हाइच नहीं होगा जब हाइच जो होता है ना वह एच पलस नहीं देता समझ रहें डिडिव अंडरेस्टेंड एवरीवान पिस सब्सक्राइब अगे पर हैं जन्दी पता हैं अगे यह सर्ट यह सर्ट और तो का मामला सब को समझ में या फिर से रिपीट कर रहा हो कोई भी पूछे उर्थो का फार्मुला बता हो और तो पहले है हमें होता है जिसमें हाइडोजन तीन से जादा हो और जब तीन या तीन से जादा होगा तो जो पैरेंट अकश हए कि और भी हो जाए कि फोर्छ अब आओ कि पाइरो का वाड़ कब इस्तमाल होता है गोर से सब प्रीफिक्स है प्रीफिक्स पहले लगता है मेटा ही पो पाइरो और्थो मेटा पाइरो हाइपो अगर भूल जाओ तो अपने से बनाओ कितने को जुल-जुल के हाफिस की तरह कर होगे नो concept को इन और्गिनिक में याद रखो आप देखो पाइरो का वाड का इससे इस्तामाल करोगे पहला पॉइंट पाइरो उसी में पॉसिबल होगा जिसमें हाइड्रोजन दो या जो से जादा होगा इसका मतलब बताओ क्या पाइरो सल्फुरीक एसिड पॉसिबल है होगा ना याद रखो मेरे भाई ना इसमें और तो कुछ भी नहीं है गधे के पास इसलिए नाट्रिक एसिड का उक्सिएसिड देखोगे नाट्रस नाट्रिक पहलाना चिलाना होगा और तो नहीं आएगा अब देखो गौर से सुनो पहले फिर से बताओ पाइरो के लिए हाइडोजन कितना होना चाहिए तू यह तू सब्सक्राइब को याद करने के लिए ट्रिक्स दिया जा रहा है नो कॉम्टेशन में पूछेगा पाइरो कब लगता यह सब नहीं पूछा जाएगा आपसे तो ट्रिक्स याद रखिए कि पैरो कैसे अप्टेंड होता है तो इस अप्टेंड बाई रिमूवल ऑफ वन वाट इसमें भी वन वाटर मॉलेकूल रिमूव करने रिमूवल वन वाटर मॉलेकूल आगे का लाई फराम तू मॉलेकूल ऑफ पारेंट एसिड मेटा बनेगा एक मॉलेकूल से वाटर रिमूव करने पर अगर दो फराम तू मॉलेकूल सब पारेंट एसिड तो यह पायरो बन जाता है डिल्यू अंडरस्टाइंड इसलिए इसको यह भी कहते हैं डाई फोस्फोरीक एसिड ड डाई डाई क्या बोलते हैं अरे बोलो ना क्या डाई हाँ दो से मिलकर बाना ना ये अश अब सुनो फर्मुला मालो याद नहीं है तो बताओ पहले फॉस्फोरीके सिड का क्या फर्मुला होता जन्री बताओ इस 3PO4 बोलो ना यार जो से मॉल्टिप्लाइड करो एक एस 2 घ में इसे पड़ने को आप झाट गया एच हो है है जिसका फर्मुला याद रखो है। पाल मत नूच दिमाग को नूच नुच निमागकी बती जेला पाइरो फॉझर इसलेए ल hora कर रॉफ में सिटरो ना वहादा दे एस प्रूब कंपा दे हो और सेवेगा सबस्टUSE तेगा यह नागा है जासना न कितने पहलो ना आप सुनो कैसे सोचना शुरू में टान लगएगा समझने में या टीचर को भी समझाने में जैसे ही तो सेंट्रल एटम हो और ऑक्सी एसिड हो याद रखना है दो सेंट्र एटम ऑक्सीड और नमबर लिंकेज ए ओए अब फिर याद रखेंगे पास दफापर होगे तो तभी नहीं भूल पाओगे दो सेंट्र एटम ऑक्सीड नमबर एओए एकसेप्ट ऑक्सीड अव्दा सलफर को छोड़ कर आप तो पी तो पहले पी ड्रोकर इसी तफा जी में पूश्चन आया है एज पूश देगा हाउ में चार कंपन किसमें किसमें ए ओ लिंकेज पूछता है पूछता है भारत पूछता है पूछता है जी में सिब्सिय पूछता है पूछता है नीट आपको कई घाना सरे स्ट्रक्चर ड्रौ करने तो स्ट्रबलो करने को पूछ सकता है और आपको फूश Agora बताओ देख बाता और देख किसमें है किसमें एडवल बॉंड ओ है अरे है कुछ भी पूछ सकता है डिड्यू अंडरस्टेंड पूछता है जी पूछता है सिबी एससी पूछता है नीट अरे बोलना यार जन्दी बोलना अब देखो हो गया अब बताओ कितना है आउक्सी अशिड आफ फास्पूरस है तो जतना हाइड्रोजन कोई जरूरी नहीं कि उतना वेच हो जाए तो सर ने पढ़ाया था आउक्सी अशिड आफ फास्पूरस रहे तो एक डबल बॉंड एक वेच दोनों तरफ दे देंगे अ अब एक ही बॉंड बचा बस बचे खुझे को लिखे तो आई आई बोलो ना बोलो ना बोलो ना यहाली अश्पूरस टेटिरावेसिक क्यों चार ओएच पलस चारेच पलस पलस लोन पेर देना चाहो तो दे सकते हो ऑक्सीजन के वालेंशिल में छेच मेंसे दो दो बॉंड सब्सक्राइब और आपने आप याद हो जाएगा सब को समझ में आ रहा है जल्दी बताएं यह सर शादान नाम के स्टुडेंट को आ रहा है शादान यह सर थांक यू सब्सक्राइब कर देखते रहा है तुम को फिजिकल भी बेज़ दिया तुम देखते रहोगे अपना घड़ पर तुम को फिजिकल भी हम परहां देंगे घबराओ मत जी सर तुम घबराओ में गुरू दक्षना देदू जो गुरू दक्षना देता है ना हमको बड़ी खुशी रहती हैं उसको और अच्छे से परहते हैं जी से हाँ यह मेरी सबसे बड़ी कमजोरी है गुरू दक्षना यूनो इन्वेसास सर के इस्टाबिटी गुरू दक्षना के डारिकली प्रपोर्शनल है जो कि और अर्गनिक में परहोगे ग्रेटर देस्टाबिटी ऑफ इंटर्मीडियेट रियक्षन वुड वी फास्टर यूनो परहे हो ना और अर्गनिक में जो पर चुके हैं यार तो हमारे और इस्ट्वें के बीच में इंटर्मीडियेट है गुरू दक्षना गेरेटर दर रेट और गुरू दक्षना इस्टाबिटी ऑफ इंबसासर इंकरीज़ यूनो यस यह मसला है गुरू दक्षना जो नहीं देता मेरा दिले दम परिशान होता रहता है ना मालू मेरी बहुत कमजोरी है नहीं सर कोई पैसा नहीं देता है ना मेरा दिल इंदम परिशान होता रहता है अमें परहने मजा नहीं आता है आई बीकम संटेबल घलत प्रहा देता हूं इसको लिए सारे लोग जल्दी बताओ आ गया सबको समाझ में जल्दी बताओ यार मदीहा जानती है मेरे पर पीएसडी कर चुकी है ना मदीहा बचारी पीएसडी स्कॉलर है रही है लिक लिए सारे लोग आगे बर हैं यस अब देखो चौथा अच कितना हो गया भाई किता चार हो गया पांचवा है अब देखो अब तुम अपने से पाइरो इसाप बना सकते हो ना पाइरो फॉस्फ़ः तो पहले बताओ फॉस्फ़र मैंले का न एक पर दुसरा खुद बखुद आ जायगा तो क्या हो जाएगा एसफने साथे फर्मूले कैसे याद रखोगे तो वही सब ट्रिक्स इसलिए परहा रहा हूं है अब बताओ कितने सेंट्र लेटा में जन्दी बताओ दो और और ऑक्सीजन कितने में है इवेन अशरी तो हमेशा इवेन नंबर में दो कंडिशन है तो सबसे पहले हमेशा तो एए बॉंड डाल दो अब बोले कुछ पुछ नहीं हां सॉरी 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 एस थी प्यों थ्री नहां फाइव तो और इन नंबर होगा सॉरी हां एश फोर पी टू ओ फाइव तो और है तो लिंकेज ए और तो पी ठीक है फास्फोरस का ऑक्सी असीड है एक डबल बॉंड ओ एक मैंने का ना जो रू प्रक्षर की प्रक्टिस कर अपने आप आ जाएगा एडबल बॉंड ओ एक वेच एक बंड बच किया चार हाइड्रोजन चार हाइड्रोजन चार हो ना चाहिए लेकिन दो ही हुआ कि नहीं तो क्या बोलोगे डाई बेसिक बोलो हाँ या ना पिछले वाले में देख लो चा तो पूछो नो सब लोग को समझ में आ रहा ससत बताई किसी का दिल भारी तो नहीं हो रहा है नहीं पूछ पा रहे हो मरियम को अरहा है ना सब को जो रूल है उसी पर एक दफार घर पर देख लिजेगा और अच्छे से आ जाएगा किसी को दोस्त लेक्टर को अगर आप चा लड़का इसमें तुका हमेशा डिस्टर्ब करता रहता यह निकले असारे लोग जी से गुड़ तो तुम पाइरो बनाना सीख गया है और थो बनाना सीख गया है मेटा बनाना सीख गया है बोलो सीखे की नहीं सीखे पर अच्छी अच्छी बात रिमार्क्स में लिखवांगा अभी पहले आप देखो हाइपो है सब हैसले बस में हाइपो फोस्फोरी के सिल तो हाइपो की दो डिफिनेशन होती है मैं लिखवा देता हूं अगर भूल जाओ तो ट्रिक्स याद रखना डारिक याद हो जा तो अच्छी बात है ना याद हो तो ट्रिक्स के याद रखना अगर याद रखो अगर एक फॉर्म है तो हाइपो इस अब्टेंड बाई सब बहुत आसान है हाइपो इस अब्टेंड बाई रिमोवल ऑफ औक्सीजन चाहे हाइपो कहीं पर भी ऑक्सीजन रिमोग होगा अगे का ना है फोरां पाइभ पाइरोफर्म अभी पर है तेना अरे बोलो स्पूरीकए के सिड़ का फर्मुला फिर से बोलो सारे मिलके विस्ट ठिपीट कर रहा है दो ने पारेत ना पाई रो फर्म होता है जल्दी बोलो हाँ है या न कि इसी में से अक्षियन घटा दो तो यही हो गया अब फॉस्पोरी के सिड़ तो इस भी भूलोगे नहीं डारेक याद रहे तो अच्छी बात है एच फॉर पी टूसिस बहुत सारे स्टून को डारेक याद है अच्छी बात ना याद रहे तो याद रहे एक फॉर्म में हाइपो कैसे बनता रिवोगल आफ ऑक्सीजन फॉराम पाइरो फॉर्म अब बताओ कितने अच्छा पहले यह वाला लिख लो सारी लोग पहले यह लिख लो अब अब सब्सक्राइब को कुछ आ रहा है महसिन है क्या यहां पर जी सर है तुल दिल्ली में हो जी सर कहां रहते हैं दिल्ली में मैं यहां ओकला हैड़ पर सब्सक्राइब कोचिंग के नजदिक हो क्या अरे या जी सर मस्जित से कूद के दरी अच्छा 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 क्या है ओके पाशाला बेरी गुड़ क्यां देए को दिली लोग कि जी सिर्ट यसरा कि यह सुट्र यहां आप ओ अब आओ इसका ड्रों करने गार्टेगा बताओ कि पहले सारे लोग बताओ कितने सेंट्रोल इताम है दो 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 ऑक्सीजन किसमें है इवन नंबर के लिए दो कंसेप्ट ए ए या ए ओ ओ ओ ए तो तुमको खुद पता चाल जाएगा जब भी ड्रॉ करो ना तो ए ए बॉन पी सिंगल बॉन पी अब फास्परस का उक्सीज़ ने बताओ फास्परस का उक्सीज़ तुम कितनी दफा परे यह कितना इस एक्जामपल होगी अच्छे यह दफ़े मैंने रिपीट किया कि नहीं जन्दी बोलो अब तुमको यही डाउट है इसलिए कहते हैं जब भी फास्परस का उक्सीज़ हो चाहे सिंगल सेंट्रल इटम का हो या दो सेंट्रल इटम का हो कुछ भी हो हमेशा जतना हाइड्रोजन है उतना ओएच नहीं होता है हो भी सकता है नहीं भी हो सकता देखो मैं छे दफ़र रिपीट किया हूं तो आपको अच्छे से आना चाहिए हमेशा बताए पहले ऑक्सीज़ का फास्वर पीडवल बॉंड हो एक वेश डॉप कर लो पीडवल बॉंड हो अच्छे साथ बीच में डान तो थीक अब बताओ टेटरा बेसिक है कि डाइबेसिक है कि क्या है यह जाए रिजन बताओ क्यों है तारो है चाहिए जाए वेरी अधे वेरी गिलिए जतना वी चुतना है इस पलस चलो लिख लो आगे बरें चन्दी पता दो सारे लोग साथवा है हाइपो फॉस्फी हाइपो फॉस्फॉरस अब बताओ यह एक फॉर्म है कि अस फॉर्म है उस उस तो थेको और फॉस्फॉर्म में हाइपो है इसमैंई आदेंघ दिखैंगे इसमे भी उक्क्षीजन हो उक्सीम परफिहीजन रहा है रिमभ लॉप H ड़िज खुवा थास्टी इन दोनों में ओक्सीजन रेप्व टारे इसमें अभक बतां एस फॉस्फोरस अचिड का पारेंट एसिड कौन है इस थी पीओ तरी अरे बोलो ऑक्सीजन घटा दो एस थी पीओ टू डिए अरे बोलो इसका दूसरा नाम याद रखना दे देगा तो जमीन तारे पर है तारे जमीन पर है हाइपो फॉस्फोरस असिड इस अलसो कॉल्ड फॉस्फीनी केसिड है याद रखना सतर्क रहना फॉस्फोरस असिड का फर्मुला स्थिपीओ टू इस थी पीओ इस इदि यू अंडरेस्टाइंड पले लिख लो अब यही लास्ट है अब उसके राद हम रिमार्प्स लिख परेडे लेक्चर को पढ़िए और हर दिन 15 मिनट पीछे का रिवाइस कीजिए एक एक चीज़ को रफ पेपर पर पांच-पांच दफा लिखिए इसमें कोई फर्मूला नहीं कोई नुमारिकल नहीं आपको समझ में आएगा सुन लिजे और मेरे नोर्स को पर लिजे पर लेक्ट नंसे इसमें सब सॉल्व हो जाएगा उसके आज जितनी बुग बनाना सब हो जाएगा पहले आप नोर्स को पर ये जिन आपको एंसे आटी पर यह तो और अच्छे से आएगा तो आपको अपको हमेशा डाउट रहेगा यह सब में पराया हम सिक्वेंस में पराते हैं सुना सारे लोग जल्दी बोलो हां या ना हमेशा नोर्स को पर हो गुरूफ 15 जब कंप्लीट हो जाए तो अपना तुम चाहते हो कि हम NCRT ही पर है तो NCRT को पर लेना नहीं है तो कोई बात नहीं नेकिन परना चाहिए बहुत से अंदाजा होता है से लेबस में कोई मिस इसको छोड़ कर फास्फोर फास्फोरस की उसको ड्रॉ करने का तरीका है पी डबल बॉंड हो एक ओच देखो एस्थिरी पियो टू बताओ ऑक्सीजन दो खतम हो गया जल्दी बताओ हाया ना यह सर्व तो क्या बचा हाइड्रोजन बस देखो है है तो देख लो एस्थिरी बताओ जो पूरे के लिवनवेजन बस तेन हेस्थिरी में थीन यह दूसुटर्स के आपको इसफिरी मेर स्थिरी या ऐस्थी पियो ट्रिक्स मैंने 233 है जहीं 3-3 हुट्रोज्ञन है लेकिन क्या थीन है तो यही फास्फोरस को छोर कर पूरी केमेस्ट्री में इनार्गनिक में फास्फोरस के ओक्सी एसिद को छोर कर तमाम उक्सी एसिड में जितना हाइडरोजन उतना उज उतना एट पलस फास्पुरस को छोड़कर, ओक्सी एसिद को छोड़कर, इसलिए ट्रिक्स लिखा दिया गया, नहीं लिखा जाता हर में डाउट रहता आपको, यह सर यहां यहां यहां, अब यह ओवराल करेक्टेरिया हो गया, एक अल ऑक्सी एसिड जतना हाइडरोजन उतना ओवेच, डारेक्ट्ट्रोक और लोज में, जो आएगा ग्रूप 17, अपर 17 में, लेकिन फास्पुरस के ओक्सी एसिड में जतना हाइडरोजन कोई जरूरी नहीं है कि उतना ओवेच हो, इसलिए चेमेस्टी में पूछेगा, ब वुछे गाइजामनर, why it is monoprotee? तो because it contains one POH, this is very important, and release is 1H+. Do you understand? जल्दी बता दो सारे गोग,